नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Pharmacy Point में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फार्मास्यूटिक्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की, और जो चैप्टर है वो है टैबलेट, ठीक है। तो इस चैप्टर से जो ये चैप्टर है वो हमारा सिलेबस में दिया गया है नेशनल हेल्थ मिशन में कि टैबलेट से जो है वो फार्मास्यूटिक्स में क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो टैबलेट से रिलेटेड एक और जो क्लास है वो अपलोड होगी, लेकिन आज की जो ये क्लास है ये टैबलेट की पहली क्लास है, ठीक है। तो चलिए जो पहला क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। तो बहुत ही सिंपल सा जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे पूछा गया है कि solid dosage form usually circular in shape. तो ऐसा कौन सा डोजेज फॉर्म है जो कि सॉलिड होता है और ये यूजुअली जो है यानी कि ये आम तौर पे जो है ये सर्कुलर शेप का होता है। तो इसका आंसर जो है वो आप सभी को पता है कि इसका जो सही आंसर है वो है टैबलेट, ठीक है। तो जो हमारा यहाँ पे टैबलेट होता है ये जनरली क्या होता है, ये आपका यहाँ पे सर्कुलर शेप में होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो यहाँ पे टैबलेट है वो यहाँ पे सर्कुलर शेप में है, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पूछा गया कि टैबलेट्स आर प्रिपेयर्ड बाय, तो टैबलेट्स को कैसे प्रिपेयर किया जाता है ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है flat method, press method, compress method and none of this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे दिया गया है। तो देखिए कोई भी टैबलेट हो गया उसे कंप्रेस मेथड के द्वारा जो है वो उसे प्रिपेयर किया जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑटोमेटिक मशीन जो है वो यहाँ पे लगी हुई है और इसमें क्या होता है, इसमें कंप्रेशन होता है, ठीक है। तो इसमें यहाँ पे ऑटोमेटिक सिस्टम है और यहाँ पे जो भी आपके टैबलेट के ग्रेन्यूल्स वगैरह आते हैं उनका यहाँ पे कंप्रेशन कर दिया जाता है और वो टैबलेट के शेप पे बन जाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर है कि जो टैबलेट्स हैं उनको जो है यहाँ पे कंप्रेशन मेथड की मदद से उनको बनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करें कि एडवांटेज ऑफ टैबलेट एक्सेप्ट, तो इसमें से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो कि टैबलेट का एडवांटेज नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया कि इजी टू एडमिनिस्टर, तो ये इसका एडवांटेज होता है टैबलेट का कि इसको हम आसानी से एडमिनिस्टर कर सकते हैं, आसानी से ले सकते हैं। मोर स्टेबल डोजेज फॉर्म, तो देखिए सबसे जो ज़्यादा स्टेबल डोजेज फॉर्म है वो हमारा टैबलेट ही होता है, ठीक है। देखिए जो यहाँ पे टैबलेट की स्ट्रिप है हम उसको कहीं भी फेंक देते हैं, ठीक है, वो आराम से पड़ा रहता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन अगर यहाँ पे आपका सिरप होता, ठीक है, यहाँ पे अगर आपका कैप्सूल होता तो उसके लिए स्पेशल पैकेजिंग की जो है वो यहाँ पे ज़रूरत पड़ती, लेकिन टैबलेट में ऐसा नहीं होता है। इकोनॉमिकल डोजेज फॉर्म, जो हमारा यहाँ पे टैबलेट है इसको बनाना सस्ता पड़ता है। तो ये सभी बातें जो है वो यहाँ पे एडवांटेज है टैबलेट की। तो यहाँ पे लिखा गया कि tablets can used in emergency, तो आप इमरजेंसी में टैबलेट का यूज नहीं कर सकते हैं। अगर कोई पेशेंट जो कि बेहोश हो गया है, उसको कॉन्शियसनेस नहीं है, अगर वो यहाँ पे बेहोशी की हालत में है तो आप उसे टैबलेट नहीं खिला सकते हैं। तो ये इसका एडवांटेज नहीं है, ये इसका डिसएडवांटेज है। तो ऑप्शन नंबर फोर जो है वो आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम देख लेते हैं कि टैबलेट इंजेस्टेड ओरली is, तो ऐसे कौन-कौन से यहाँ पे ऐसे टैबलेट्स हैं जिनको कि हम ओरली लेते हैं, ठीक है, मुंह के द्वारा लेते हैं, बाई माउथ लेते हैं। तो यहाँ पे दिया गया sugar coated tablet, compressed tablet, enteric coated tablet and all of these.
तो ये जो यहाँ पे सभी टैबलेट है, जैसे कि आपका शुगर कोटेड हो गया, कंप्रेस हो गया, एंटेरिक कोटेड हो गया, इन्हें हम बाई माउथ लेते हैं, इन्हें हम मुंह के द्वारा लेते हैं, इसीलिए ये सभी क्या है, ये सभी ओरली टैबलेट हैं। तो ऑल ऑफ this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। तो देखिए एग्जाम में क्या होगा कि आपको एग्जाम में एक ही ऑप्शन यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, आपको इसमें से कोई एक सिंगल ऑप्शन जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है। लेकिन मैं इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं उनको मैं एक ही ऑप्शन का इसलिए बनाता हूँ कि ताकि उसका दो से तीन एग्जाम्पल जो है वो आपको एक साथ में याद हो सके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आपका दिया गया शुगर कोटेड, कंप्रेस्ड और एंटेरिक, तो ये सभी इंजेस्टेड, ओरली इंजेस्टेड टैबलेट है। अब यहाँ पे अगर दूसरा ऑप्शन दिया रहता तो आपको यहाँ पे चक्कर आ जाता, तो आपको यहाँ पे समस्या होती कि भाई इसका आंसर कौन सा है। तो यहाँ पे समझिए कि मैं आपको थ्योरी प्लस एमसीक्यू जो है वो मैं आपको यहाँ पे दोनों जो है वो आपका मैं यहाँ पे तैयार करा देता हूँ। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे कर लेते हैं कि tablets used in oral cavity. तो ऐसे कौन से टैबलेट हैं जिनका की जो यूज है वो ओरल कैविटी में किया जाता है, ठीक है, ओरल कैविटी में किया जाता है, ठीक है। ओरल कैविटी क्या होती है, जो हमारा मुंह है और इसके आसपास जो हमारा टंग हो गया, ठीक है, जीभ है, इसके अलावा चिक्स हो गया यानी कि हमारे गाल हो गए, ठीक है। तो ये सभी आपका होता है, ये सभी हमारा ओरल कैविटी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया buccal tablet, sublingual tablet, lozenges tablet and all of this. तो ये सभी ओरल कैविटी वाले टैबलेट के एग्जाम्पल हैं। तो ऑल ऑफ this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे सही हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या हो सकता था कि जो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल दिया है, और यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिया है बकल टैबलेट का, सबलिंगुअल टैबलेट का और लोजेंजेस टैबलेट का। अगर इसमें से एक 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 एग्जांपल अगर मैं इस वाले ऑप्शन में रख देता तो यहाँ पे आपका ऑल ऑफ this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे सही नहीं होता, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे इसलिए रखा गया है कि आप इस एग्जाम्पल को याद जो है वो आप यहाँ पे कर सके कि sugar coated tablet, compressed tablet और एंटेरिक कोटेड टैबलेट जो है ये सभी यहाँ पे ओरली इंजेस्टेड टैबलेट है, और हमारा बकल टैबलेट, सबलिंगुअल टैबलेट और लोजेंजेस जो है ये हमारे यहाँ पे ओरल कैविटी वाले टैबलेट है, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं कि tablets use to prepare solution. तो देखिए ऐसे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे यहाँ पे टैबलेट होते हैं, उनको पहले आपको पानी में डिसॉल्व करना होता है और जब आप उनको पानी में डिसॉल्व करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का जो है वो यहाँ पे सॉल्यूशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दिया गया कि effervescent tablet, dispensing tablet, hypodermic tablet and all of these. तो देखिए इन्हें हम इफरवेसेंट टैबलेट कहते हैं क्योंकि इससे झाग बनता है, इफरवेसेंट बनता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कि कंप्रेस्ड टैबलेट are. तो जो भी कंप्रेस्ड टैबलेट होते हैं इनको हम शॉर्ट में सीटी भी कहते हैं।
ठीक है, तो ये बेसिकली अनकोटेड होते हैं, इनके ऊपर कोई भी कोटिंग जो है वो नहीं की जाती है। Made by compression of granules, तो इनको ग्रेन्यूल्स के कंप्रेशन से बनाया जाता है। प्रोवाइड रैपिड इंटीग्रेशन, ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा ये जो है वो यहाँ पे बहुत जल्दी इंटीग्रेट हो जाते हैं, ठीक है, डिसोसिएट ये हो जाते हैं। तो देखिए जब भी टैबलेट बनाया जाता है तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है वो उसका डिसइंटीग्रेशन टाइम होता है, ठीक है, कि वो जो वो जो आपका यहाँ पे टैबलेट है वो कितने समय बाद घुल रहा है, कितने समय बाद वो डिसॉल्व हो रहा है, ठीक है, ये सबसे इंपॉर्टेंट जो फैक्टर है वो टैबलेट में होता है। तो देखिए हमारे यहाँ पे तीन ऑप्शन जो है वो यहाँ पे सही हो गए, तो ऑल ऑफ this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे सही हो जाएगा कि जो हमारे कंप्रेस टैबलेट होते हैं ये ये हमारे अनकोटेड होते हैं, इनको जो यहाँ पे ग्रेन्यूल्स हैं उनके कंप्रेशन की हेल्प से बनाया जाता है और ये बहुत जल्दी जो है वो यहाँ पे इंटीग्रेट होते हैं, डिसइंटीग्रेट होते हैं, ठीक है। चलिए इंटीग्रेशन यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन लिखा रहेगा, ठीक है, अब इसको डिसइंटीग्रेशन कर लेते हैं, डी आई एस लगा देंगे, यहाँ पे इंटीग्रेशन नहीं होगा, डिसइंटीग्रेशन होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो यहाँ पे टैबलेट है उनका यहाँ पे ब्रेकिंग हो जाता है। चलिए जो अगला क्वेश्चन है वो यहाँ पे दिया गया कि tablet contain two or more layer, तो ऐसे टैबलेट जिनमें कि दो या फिर दो से अधिक लेयर जो है वो हमें देखने को मिलता है। तो ऑप्शन दिया गया है compressed tablet, multiple compressed tablet, multi layer tablet and none of this. तो इसमें दो या फिर दो से अधिक आपको यहाँ पे टैबलेट में अगर आपको लेयर देखने को मिल रहा है तो उसे हम मल्टी लेयर टैबलेट कहते हैं, ठीक है। तो आ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ब्लू कलर का दिख रहा है और यहाँ पे आपको एक वाइट कलर का दिख रहा है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा मल्टी कल, ये हमारा मल्टी लेयर टैबलेट है, ठीक है। और इसी को हम मल्टी कलर टैबलेट भी कहते हैं, ठीक है, मल्टी कलर्ड टैबलेट भी इसी को हम कहते हैं, क्योंकि जो यहाँ पे अलग अलग जो आपको यहाँ पे लेयर दिख रही है ये अलग अलग रंग की अलग अलग कलर की जो है वो यहाँ पे देखने को मिलती है। जैसे कि आ, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक इसमें वाइट है और इसमें यहाँ पे एक ब्लू है, तो इसीलिए इसको हम मल्टी लेयर सॉरी यहाँ पे मल्टी कलर टैबलेट भी कहते हैं, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसको देख लेते हैं कि tablet that release sustain medicament, तो ऐसा टैबलेट जो कि लगातार मेडिसिन को रिलीज करता रहता है उसे हम क्या कहते हैं। ऑप्शन दिया गया है compressed tablet, multi layer tablet, sustain action tablet and enteric coated tablet. तो इसको हम इसको हम सस्टेन एक्शन टैबलेट कहते हैं, ठीक है, सस्टेन एक्शन या फिर इसको हम सस्टेन रिलीज टैबलेट भी कहते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर एक प्रोजेस्ट्रॉन का जो है वो यहाँ पे टैबलेट है, प्रोजेस्ट्रॉन सस्टेन रिलीज टैबलेट इस पे लिखा भी गया है, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है कि एंटेरिक कोटेड टैबलेट बाईपास दी, तो जो यहाँ पे एंटेरिक कोटेड आपका यहाँ पे टैबलेट होता है ये किसको बाईपास करता है, स्टोमक को, इंटेस्टाइन को, किडनी को या फिर माउथ को। तो देखिए जो आपका एंटेरिक कोटेड टैबलेट होता है ये बाईपास करता है स्टोमक को, ठीक है, ये बाईपास करता है किसको, स्टमक को, क्योंकि जो इसका यहाँ पे काम है वो इसका काम है इंटेस्टाइन में, ठीक है।
इसका जो यहाँ पे मेन काम होता है उसे यहाँ पे पहुँचना होता है इंटेस्टाइन में। तो इसमें कुछ ऐसी कोटिंग वगैरह जो है वो यहाँ पे कर दी जाती है कि जब ये एंटेरिक कोटेड टैबलेट स्टोमक से पास करता है तो वो वहाँ पे डिसॉल्व नहीं होता है, उसका डिसइंटीग्रेशन जो है वो स्टोमक में नहीं होता है, वो इंटेस्टाइन में होता है। और, और जो आपका यहाँ पे एंटेरिक कोटेड टैबलेट है ये आपका जब इंटेस्टाइन में पहुँच जाता है उसके बाद ही वो वहाँ पे मेडिकामेंट जो होते हैं, मेडिसिन्स होते हैं, वो उनको रिलीज करता है, ठीक है। वो उनको यहाँ पे स्टोमक में रिलीज नहीं करता है, वो उनको यहाँ पे रिलीज करता है कहाँ पे, वो यहाँ पे रिलीज करता है इंटेस्टाइन में। इसी वजह से इसको हम कहते हैं एंटेरिक कोटेड टैबलेट, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा गया कि एंटेरिक कोटेड और यहाँ पे रेबीप्राजोल सोडियम एंड डोमपेरिडोन का जो है ये एक कैप्सूल है, लेकिन इसका आपको यहाँ पे टैबलेट भी जो है वो यहाँ पे देखने को मिल जाता है। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं कि एंटेरिक कोटेड टैबलेट डिसइंटीग्रेट इन, तो इसी क्वेश्चन को यहाँ पे घुमा के पूछा है कि जो एंटी कि जो जो आपके यहाँ पे एंटेरिक कोटेड टैबलेट होते हैं इनका डिसइंटीग्रेशन कहाँ होता है, तो इनका डिसइंटीग्रेशन होता है कहाँ पे, इनका यहाँ पे जो आपका डिसइंटीग्रेशन है वो होता है इंटेस्टाइन में। ऑप्शन नंबर टू जो है वो आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कि sugar coating is done for, तो जो भी टैबलेट वगैरह होते हैं इनकी शुगर कोटिंग क्यों की जाती है, ठीक है। तो ऑप्शन दिया गया है मास्क बिटर टेस्ट। अगर जो यहाँ पे टैबलेट है, अगर उसका जो यहाँ पे टेस्ट है अगर वो कड़वा है, बिटर है, तो उसको लेने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो इसलिए इस पर शुगर कोटिंग कर दी जाती है ताकि जो उसका यहाँ पे जो इसका यहाँ पे बिटर टेस्ट है वो छुप जाए, ठीक है, उसकी यहाँ पे मास्किंग हो जाए। मास्क अनप्लेजेंट अडर, ठीक है, तो जो यहाँ पे टैबलेट बनाया गया है और अगर उसका यहाँ पे केमिकल ऐसा है जिससे कि दुर्गंध आती है तो उसे लेना कौन पसंद करेगा, तो इसलिए उसकी भी यहाँ पे मास्किंग जो है वो कर दी जाती है, ठीक है। जो अगला ऑप्शन दिया गया है safe guard from atmospheric effect, तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपका यहाँ पे आपका कई बार क्या होता है कि जो भी यहाँ पे जो भी आपका यहाँ पे टैबलेट का स्ट्रिप होता है उसमें से लोग टैबलेट को निकाल लेते हैं, लेकिन किसी वजह से वो उसको तुरंत नहीं खा पाते हैं, उसको उन्होंने पाँच मिनट के लिए दस मिनट के लिए उन्होंने इसको यहाँ पे खुला छोड़ दिया, तो उसमें कोई भी दिक्कत ना हो, उसमें एटमॉस्फेयर की वजह से उसमें कोई भी समस्या ना हो, इसी वजह से उसकी यहाँ पे मास्किंग जो है वो यहाँ पे कर दी जाती है कि वो यहाँ पे एटमॉस्फेरिक इफेक्ट से यहाँ पे थोड़े समय के लिए बचा रहे, ठीक है। तो ये सभी इसके जो है वो यहाँ पे एडवांटेज है, फायदे हैं, इसीलिए जो है वो यहाँ पे शुगर कोटिंग की जाती है। तो ऑल ऑफ this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। तो चलिए जो अगला क्वेश्चन उसको हम देख लेते हैं कि the agents used in film coating of tablet. तो जब टैबलेट की फिल्म कोटिंग की जाती है तो इनमें कौन कौन से से केमिकल्स हैं या फिर एजेंट्स हैं जिनका कि जो यूज है वो किया जाता है। तो ऑप्शन दिया गया है ethyl cellulose, और यहाँ पे hydroxy propyl cellulose, hydroxy propyl methyl cellulose and all of this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे दिया गया है। तो इन सभी एजेंट्स का जो है वो यूज किया जाता है टैबलेट के फिल्म कोटिंग में। तो आप इन सभी एजेंट्स का नाम याद रखेंगे। एथाइल सेलुलोज तो सब में है, ठीक है, उसके बाद इसमें आपका एथाइल है, उसके बाद यहाँ पे हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी है, यहाँ आपका प्रोपाइल है और इसमें आपका एक मेथाइल है, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे एथाइल सेलुलोज, उसके बाद hydroxy propyl cellulose, hydroxy propyl, उसमें आपको एक लगा देना है मिथाइल, ये आपको एक्स्ट्रा याद रखना है, बाकी सभी चीज़ें वही हैं। तो ऑल ऑफ this का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं कि film coating of tablet is done for. तो जो देखिए यहाँ पे आपका फिल्म कोटिंग है उसको क्यों किया जाता है। देखिए इसके पहले हमने शुगर कोटिंग किया था, लेकिन यहाँ पे फिल्म कोटिंग जो है वो यहाँ पे की गई है। तो ऑप्शन दिया गया है protect from environment, mask bitter taste, mask odour and none of these. तो देखिए जो यहाँ पे आपका रीजन लिखा गया है ये आपका होता है शुगर कोटिंग में, ठीक है, ये आपका शुगर कोटिंग में होता है। तो हमारे पास केवल दो ऑप्शन बचता है, यहाँ पे नॉन ऑफ these होगा नहीं, इसका मतलब प्रोटेक्ट फ्रॉम एनवायरनमेंट, इसको एनवायरनमेंट से बचाने के लिए जो है इस पे थोड़ी सी यहाँ पे फिल्म कोटिंग जो है वो कर दी जाती है टैबलेट की। तो ऑप्शन नंबर ए जो है और यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर जो एक है वो यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कि tablet that are placed beneath the tongue. तो यहाँ पे ऐसे टैबलेट जिनको कि हमें जीभ के नीचे रखना होता है, ठीक है, इनको हमें अपने टंग के यानी कि जो हमारे जीभ है उसको नीचे रखना होता है, ऐसे टैबलेट्स को हम क्या कहते हैं? तो इन्हें हम सबलिंगुअल टैबलेट कहते हैं। ऑप्शन नंबर टू जो है वो यहाँ पे सही है। तो देखिए जो हमारा यहाँ पे, यहाँ पे दिया गया है बकल टैबलेट, इन्हें हमें अपने दांतों और जो ये हमारी जीभ और जो हमारे ये गाल है, चिक्स है, इनके बीच में रखना होता है। लेकिन जो हमारे यहाँ पे सबलिंगुअल टैबलेट है इन्हें हमें अपने जीभ के नीचे रखना होता है, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए ये क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे छूट गया है। तो यहाँ पे पूछा गया है कि tablets that are placed in buccal pouch are between the gums and lips or cheek, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पे टैबलेट जिनको कि यहाँ पे हम अपने, अ, यहाँ पे चिक्स के बीच में रखते हैं, ठीक है, ये आपका चिप हो गया, या फिर ये आपके दांतों के हो गए गम हो गया, ठीक है, यहाँ पे आपका गम रहता है दांतों का, तो हम इसको यहाँ पे रखते हैं, तो इसे हम क्या कहते हैं, तो इसको हम बकल टैबलेट कहते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए जो है, जो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक है वो आपका यहाँ पे सही हो जाएगा कि tablets that are placed in buccal pouch are between the gums and lips or cheek is buccal tablet, ठीक है। बाकी इस क्वेश्चन को हमने यहाँ पे कर लिया है कि tablet that are placed beneath the tongue, तो यानी कि जो ऐसे टैबलेट जिनको कि हम टंग के हमें नीचे रखना होता है उन्हें हम क्या कहते हैं, तो उन्हें हम कहते हैं सबलिंगुअल टैबलेट, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम देख लेते हैं कि tablets that are quickly absorbed and disintegrate.
तो यहाँ पे ऐसे टैबलेट जो कि बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो जाते हैं और बहुत ही जल्दी उनका डिसइंटीग्रेशन हो जाता है, इन टैबलेट्स को हम क्या कहते हैं? तो buccal tablet, sublingual tablet, enteric coated tablet and sugar coated tablet. तो देखिए आपका ऑप्शन नंबर थ्री और फोर होगा नहीं, क्योंकि ये क्विकली एब्जॉर्ब और डिसइंटीग्रेट नहीं होते हैं। ऑप्शन बचता है हमारे पास बकल टैबलेट और सबलिंगुअल टैबलेट। तो देखिए जो हमारे यहाँ पे सबलिंगुअल टैबलेट होता है ये बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है हमारी बॉडी में और इनका जो यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन है वो बहुत ही जल्दी होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। तो आप यहाँ पर एक डायग्राम जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि देखिए यहाँ पे लिखा गया है सबलिंगुअल टैबलेट लिखा गया है। तो हमने इसको हमने इसको जहाँ पे देखिए हमने इसको यहाँ पे, मैं यहाँ पे कलर चेंज कर लेता हूँ, ये हमारा टैबलेट है और इसको हमने रखा टंग के नीचे, ठीक है। तो जो इसका यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन है वो फटाफट हो गया और ये तुरंत जो है वो हमारे यहाँ पे सिस्टमिक सर्कुलेशन में ब्लड का जो फ्लो है वो यहाँ पे पहुँच जाता है, तुरंत पहुँच जाता है, ठीक है। तो इसलिए जो इसका यहाँ पे डिसइंटीग्रेशन है और यहाँ पे इसका एब्जॉर्प्शन है वो बहुत जल्दी से होता है। तो इस क्वेश्चन का जो जो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर था वो था सबलिंगुअल टैबलेट। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसको देख लेते हैं कि ग्लिसरीन ट्राईनाइट्रेट टैबलेट is, तो ये एक एंटी एंजाइनल ड्रग होती है, ठीक है। ये एक एंटी एंजाइनल ड्रग होती है, यानी कि ऐसे पेशेंट जिनको कि एंजाइना होता है उनको ये ड्रग जो है वो यहाँ पे दी जाती है। तो देखिए जो हमारे यहाँ पे ग्लिसरीन ट्राईनाइट्रेट का टैबलेट है ये हमारा सबलिंगुअल टैबलेट होता है, ठीक है। तो देखिए ऐसे पेशेंट जिनको कि एंजाइना होता है जब उनको ये टैबलेट दिया जाता है तो उनसे कहा जाता है कि आप इस टैबलेट को अपने जीभ के नीचे रख के खाएंगे, ठीक है। कहाँ गया ये फोटो, देखिए जो यहाँ पे ग्लिसरीन ट्राईनाइट्रेट का यहाँ पे टैबलेट है इससे हमें अपने टंग के नीचे रखना होता है, ठीक है। और ये अपने आप जो है वो यहाँ पे डिसइंटीग्रेट हो जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो यहाँ पे सही आंसर है वो है सबलिंगुअल टैबलेट, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कि tablets that exert a local effect in mouth or throat. तो यहाँ पे ऐसे टैबलेट जो कि एक यहाँ पे लोकल इफेक्ट जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं हमारे मुंह में या फिर हमारे गले में, उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं लोजेंजेस, ठीक है। तो ऑप्शन, तो आपका यहाँ पे, आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो थ्री है वो आपका इस क्वेश्चन के यहाँ पे सही आंसर है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर एक जो है यहाँ पे कॉफलेट लिखा गया जो कि यहाँ पे हिमालय कंपनी का आता है, तो इसमें बेसिकली हमारा लोजेंजेस होता है, ठीक है। ये तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर है। तो इसको बेसिकली जब हमें यहाँ पे खांसी वगैरह हो जाती है या फिर हमें सोर थ्रोट हो जाता है तो उसमें इसको जो है वो यहाँ पे दिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसको हम देख लेते हैं कि tablet placed under the skin by minor surgical procedure is. तो यहाँ पे ऐसे टैबलेट जिन्हें कि हमें थोड़े से ऑपरेशन के द्वारा, माइनर सर्जरी के द्वारा हमें स्किन के नीचे जो है वो हमें रखना होता है, ऐसे टैबलेट को हम क्या कहते हैं, तो इन्हें हम इम्प्लांटेशन टैबलेट कहते हैं, क्योंकि हमें इनका इम्प्लांटेशन करना होता है। ऑप्शन नंबर वन जो है वो इस क्वेश्चन का यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कि यहाँ पे ऐसे टैबलेट जिनका कि थोड़ी सी सर्जरी के बाद इनको हमें स्किन के अंदर रखना होता है उन्हें हम इम्प्लांटेशन टैबलेट कहते हैं।
चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कि hypodermic tablets are dissolve in. तो देखिए जो भी यहाँ पे हाइपोडर्मिक टैबलेट होते हैं इनको हमें स्टीराइल वाटर या फिर वाटर फॉर इंजेक्शन में इन्हें हमें डिजॉल्व करना होता है, उसके बाद इन्हें इंजेक्शन के द्वारा हमारी बॉडी में दे दिया जाता है, ठीक है। तो बोथ टू एंड थ्री का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे सही हो जाएगा कि जो यहाँ पे आपके हाइपोडर्मिक टैबलेट हैं इन्हें स्टीराइल वाटर या फिर वाटर, यहाँ फिर यहाँ पे इसमें इसमें लिखा गया कि वाटर फॉर इंजेक्शन जो है इसमें इनको सबसे पहले डिजॉल्व किया जाता है, उसके बाद इन्हें पेरेंटल रूट के माध्यम से हमारी बॉडी में दे दिया जाता है, ठीक है। तो बोथ टू एंड थ्री का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा। चलिए तो इसी से यहाँ पे एक जो यहाँ पे क्वेश्चन बन गया है, इसी को यहाँ पे घुमा के जो है वो यहाँ पर एक क्वेश्चन बना दिया गया है कि hypodermic tablet are administered by. तो जो आपके यहाँ पे हाइपोडर्मिक टैबलेट है इनका एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाता है, तो इन्हें क्या हम तो इन्हें हम क्या ओरल रूट से देते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, इन्हें हम पेरेंटल रूट से देते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो टू है वो यहाँ पे आपका सही हो जाएगा कि सबसे पहले इनको स्टीराइल वाटर में या फिर यहाँ पे वाटर फॉर इंजेक्शन में इन्हें सबसे पहले डिसॉल्व कर लिया जाता है, उसके बाद इन्हें हम यहाँ पे पेरेंटल रूट के माध्यम से हम इन्हें देते हैं, ठीक है। वाटर फॉर इंजेक्शन में सबसे पहले इन्हें हमें डिसॉल्व कर लेना चाहिए। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा गया कि tablets when added in water produce effervescence. तो यहाँ पे ऐसे टैबलेट जिन्हें कि अगर हम पानी में यहाँ पे डिसॉल्व करते हैं, घोलते हैं, तो उनमें क्या होता है, उनमें यहाँ पे इफरवेसेंस होता है, तो इनको हम इफरवेसेंट टैबलेट कहते हैं। ऑप्शन नंबर फोर जो है वो आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। तो देखिए जब आप इनो वगैरह को जब आप यहाँ पे पानी में घोलते हैं तो आपको कुछ इस तरह का जो है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता होगा, तो इसी को हम कहते हैं इफरवेसेंट, ठीक है। चलिए जो अगला क्वेश्चन उसे हम यहाँ पे देख लेते हैं कि tablets that are very toxic if taken orally by mistake. तो यहाँ पे ऐसे टैबलेट जिनको कि अगर आप ओरली ले लेंगे, खा लेंगे बाय मिस्टेक, तो ये बहुत ज़्यादा जो है वो यहाँ पे टॉक्सिक होते हैं। तो देखिए इस तरह के जो यहाँ पे टैबलेट है इनका इस्तेमाल जो है वो अब नहीं किया जाता है, लेकिन पहले इस तरह के जो टैबलेट है वो आते थे। तो यहाँ पे दिया गया dispensing tablet, hypodermic tablet, sublingual tablet and none of this. तो इनको हम कहते हैं डिस्पेंसिंग टैबलेट। और देखिए इसमें क्या होता है कि जो इस तरह के टैबलेट होते हैं, ठीक है, इनको सबसे पहले पानी में घोल लिया जाता है, ठीक है, इनको सबसे पहले पानी में जो है वो डिजॉल्व कर लिया जाता है और उस पर लिखा होता है कि इसको कितने पानी में डिजॉल्व करना है, ठीक है, इसको 100 एम एल में डिजॉल्व करना है, 200 यहाँ पे आपका 200 एम एल में डिजॉल्व करना है, 300 एम एल में करना है, 400 में करना है, वो जो है वो वहाँ पे लिखा रहता है, टैबलेट पे जो स्ट्रिप होती है वहाँ पे लिखा रहता है। उसके बाद इस पानी को आपको पीना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है कि सबसे पहले इसको पानी में डिसॉल्व करना होता है और उसका एक निश्चित वॉल्यूम जो है वो यहाँ पे फिक्स रहता है कि आपको इसको इतने लीटर पानी में पहले डिसॉल्व करना है, उसके बाद पीना है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम डिस्पेंसिंग टैबलेट कहते हैं। चलिए जो अगला क्वेश्चन है उसको देख लेते हैं कि टैबलेट्स आर मेड फ्रॉम. तो देखिए जो भी यहाँ पे टैबलेट्स हैं इन्हें किससे बनाया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन दिया गया है fine powder, granules, both one Both one and two and none of these. तो देखिए कोई भी यहाँ पे टैबलेट हो गया, इसे हम ग्रेन्यूल्स से बनाते हैं, ठीक है, इन्हें हम ग्रेन्यूल्स से बनाते हैं। और इन्हें हम ग्रेन्यूल्स से क्यों बनाते हैं इसके बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ऑप्शन नंबर टू जो है वो यहाँ पे सही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा ग्रेन्यूल्स है, ठीक है। और ये बेसिकली यहाँ पे थोड़े से जो है ये थोड़े से यहाँ पे आपके सर्कुलर शेप के होते हैं और पाउडर से जो इनका शेप है वो थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है। जो इनका यहाँ पे शेप है वो यहाँ पे पाउडर से थोड़ा सा बड़ा होता है। तो इसके बाद एक और वीडियो आएगी इसी आपके टॉपिक से, और इसके बाद जो हो, इसके बाद क्या है कि जो आपका यहाँ पे चैप्टर है टैबलेट वाला ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हमने टोटल 25 एमसीक्यू किया है और जो भी मैंने आपको यहाँ पे टैबलेट के टाइप्स बताए हैं ये सभी टैबलेट के टाइप्स आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए जो आज का सेशन है क्लास उसको आज हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। जय हिंद।